Question number one, A और बी एक फर्म में पार्टनर हैं जो कि इसके लिए आप क्या एंट्री करेंगे अगर एक फर्म बंद होता है, अगर उसका रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पाँच सौ रुपये है। सेकेंड, अगर रियलाइजेशन अमाउंट का अनरिकॉर्डेड एसेट जो है वो दो हज़ार है और जो स्टॉक है वो दो हज़ार है जो हमको ट्रांसफ़र करना है रियलाइजेशन अकाउंट में, और तीन हज़ार हम पे कर रहे हैं अगर क्रेडिटर को, और profit on realisation four thousand is shared by A और B in ratio three ratio one, यानी कि प्रॉफिट को हम शेयर करेंगे जो चार हज़ार का प्रॉफिट है उसको थ्री रेशियो वन में ए और बी के बीच। तो इसके लिए जनरल एंट्री करना होगा, इसमें कॉलम होगा date, particular, L F, debit amount और क्रेडिट अमाउंट का। सबसे पहले रियलाइजेशन एक्सपेंसेस दिया था पाँच सौ का, तो ये एक्सपेंसेस रियलाइजेशन अकाउंट में डेबिट साइड पे आता है, इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट डी आर होगा और क्रेडिट में आएगा टू कैश और फाइव हंड्रेड आ जाएगा। इसके बाद जो अनरिकॉर्डेड एसेट है वो हमारा रियलाइजेशन अकाउंट में क्रेडिट साइड पे आता है, इसलिए एंट्री होगा cash account D R to realisation, क्योंकि ये क्रेडिट में आता है इसलिए क्रेडिट किया है। दो हज़ार का था तो दो हज़ार किया। इसके बाद दिया हुआ है the stock of two thousand is transfer to realisation account. Realisation account में हमने स्टॉक को ट्रांसफ़र किया है तो इसकी एंट्री होगी realisation account D R to stock, क्योंकि ये दो हज़ार का था तो दो हज़ार आ जाएगा। इसके बाद तीन हज़ार पे किया है क्रेडिटर को, तो ये क्योंकि सी आर साइड पे आता है इसलिए रियलाइजेशन इसमें सी आर होगा, और चार हज़ार को हमको रियलाइजेशन प्रॉफिट है तो इसको डिवाइड करना है ए और बी के बीच थ्री रेशियो वन में। तो यहाँ पे क्रेडिटर का एंट्री हमने कर दिया है। जब क्रेडिटर क्योंकि सी आर साइड पे आता है, लेकिन जब अपन पे करते हैं तब क्रेडिटर हमारा डी आर साइड पे आता है, तो यहाँ पे एंट्री हो जाएगा realisation account D R to cash और तीन हज़ार आ जाएगा। इसके बाद प्रॉफिट है इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट डी आर होगा टू एस कैपिटल और टू बी कैपिटल। चार हज़ार था, चार हज़ार इंटू थ्री डिवाइड बाय, क्योंकि थ्री रेशियो वन है तो थ्री और वन को जोड़ने पे आएगा फोर, तो four thousand into three divide by four करेंगे तो आ जाएगा थ्री थाउजेंड। फिर बी का निकालने के टाइम पे four thousand into one divide by four करेंगे तो आ जाएगा one thousand. Question number two A, a firm dissolve, एक फर्म बंद हो रहा है, समाप्त हो रहा है, उसके लिए एंट्रीज होंगी। सबसे पहले realised thirteen hundred from unrecorded asset, तो अभी मैंने कहा था कि जो अनरिकॉर्डेड एसेट होता है वो रियलाइज्ड अकाउंट में क्रेडिट साइड पे आता है, तो इसके लिए एंट्री होगी cash account D R to realisation account, और ये हमारा तेरह सौ का था तो तेरह सौ तेरह सौ यहाँ आ जाएगा। फिर कहा गया है dissolution एक्सपेंसेस, तो एक्सपेंसेस डेबिट होता है इसलिए एंट्री होगा realisation account D R to cash और सात सौ रुपये यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कहा गया था creditor transfer to realisation account paid off, यानी कि क्रेडिटर को हमने पे किया है सत्ताईस हज़ार, तो जब हम क्रेडिटर को पे करते हैं तो वो भी डेबिट में आता है, इसलिए इसका अकाउंट एंट्री होगा, इसलिए इसका एंट्री होगा realisation account D R to cash और सत्ताईस हज़ार सत्ताईस हज़ार। इसके बाद इसके बाद कहा गया है कि stock transfer to realisation account taken over by B, यानी कि ग्यारह सौ रुपये का स्टॉक था जिसको बी ने खरीद लिया, तो इसके लिए एंट्री होगी B's capital D R to realisation account और यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह सौ। इसके बाद दिया हुआ है रियलाइजेशन प्रॉफिट जो कि छः हज़ार रुपये का था, उसे हमें बी और एन के बीच में बांटना है सेवन रेशियो फाइव में तो इसके लिए एंट्री होगा। Realisation account D R to B capital और टू एन कैपिटल। इसके बाद क्योंकि टोटल प्रॉफिट जो था हमारा छः हज़ार था तो हमने यहाँ पे छः हज़ार लिख दिया। फिर इसको हम बांटेंगे सेवन रेशियो फाइव में। तो हम यहाँ पे करेंगे बी के निकालने के लिए six thousand into seven divide by twelve, क्योंकि सेवन रेशियो फाइव था तो सेवन और फाइव को जोड़ने पे ट्वेल्व आ जाएगा। जब इसको अपन सेवन से इंटू करके ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ। फिर सी का निकालेंगे तो छः हज़ार इंटू पाँच डिवाइड बाय बारह करेंगे तो आ जाएगा दो हज़ार पाँच सौ। फिर उसको हम आ, लिखेंगे बी के में तीन हज़ार पाँच सौ और एन के में लिखेंगे दो हज़ार पाँच सौ और यही हमारा आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे हमें जर्नल एंट्री करना है dissolution से रिलेटेड। सबसे पहले कहा गया है पेड बैंक लोन, तो बैंक लोन क्योंकि हमारा लाइबिलिटी है और जब लाइबिलिटी पे आउट होता है तो वो डेबिट साइड पे लिखाता है रियलाइजेशन ACCOUNT के, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे realisation account D R to bank और चौबीस हज़ार का था बैंक लोन इसलिए चौबीस हज़ार लिखा। इसके बाद कहा है कि स्टॉक जो कि छः हज़ार का था उसे दिव्यांश ने खरीद लिया, तो दिव्यांश ने खरीदा तो सामान दिव्यांश के पास जा रहा है, इसलिए हम लिखेंगे Divyansh capital D R to realisation. छः हज़ार का था इसलिए छः हज़ार लिखा। इसके बाद रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, तो ये रियलाइजेशन ACCOUNT के डी आर साइड पे आता है, इसलिए इसकी एंट्री होगी realisation account D R to Divyansh capital, क्योंकि ये एक्सपेंसेस पे कर रहा है दिव्यांश। पंद्रह हज़ार पंद्रह सौ का था इसलिए पंद्रह सौ लिख दिया। इसके बाद कहा गया है कि फोर्थ नंबर जिसमें कहा गया है एसेट जो कि पूरा तरीके से रिटर्न ऑफ हो चुका है, यानी कि अपलिखित हो गया है, ख़राब हो चुका है, उसे हम बेच रहे हैं दो सौ रुपये में, तो इसकी एंट्री होगी। क्योंकि हम बेच रहे हैं तो हमारे पास पैसा आएगा, इसलिए bank account D R to realisation होगा और दो सौ का है वो बेच रहे हैं इसलिए दो सौ यहाँ पे आ गया। इसके बाद दिया हुआ है रियलाइजेशन लॉस, प्रॉफिट रहता था तो हम रियलाइजेशन ACCOUNT को डीआर करते थे, लेकिन लॉस है तो यहाँ पे रियलाइजेशन ACCOUNT सीआर में आएगा। चौदह हज़ार का लॉस है और इसको हमको पार्टनर्स दिव्यांश और शांतनु के बीच में फाइव रेशियो टू में डिवाइड करना है, तो इसकी एंट्री होगी Divyansh capital DR Shantanu capital DR to realisation account. और क्योंकि चौदह हज़ार का लॉस है तो चौदह हज़ार हमने पूरा यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पे चौदह हज़ार into five divide by seven करेंगे क्योंकि फाइव रेशियो टू है और तो यहाँ पे आ जाएगा दस हज़ार। उसके बाद fourteen thousand into two divide by seven करेंगे तो आ जाएगा फोर थाउजेंड। ये हमारा एंट्री हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे एक्स और वाई एक फर्म में पार्टनर हैं जो कि अपना प्रॉफिट और लॉस इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि जो भी इनका प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा वो इक्वली बटेगा इनके बीच। इनका जो कैपिटल था एक्स का था दस हज़ार, वाई का सत्रह हज़ार था, क्रेडिटर यहाँ पे तीन हज़ार था, एक्स का लोन था चार हज़ार का, मशीनरी नौ हज़ार, स्टॉक दस हज़ार, डेप्टर दो हज़ार पाँच सौ और कैश था बारह हज़ार पाँच सौ का। उन्होंने डिसाइड किया कि वो फर्म को बंद कर रहे हैं। उस टाइम पे उनका एसेट रियलाइज़ हुआ, यानी कि एसेट से उनको पैसा मिला।
मशीनरी पे जो एक्चुअल वैल्यू था उसका बीस परसेंट कम मिला, स्टॉक पे जो एक्चुअल वैल्यू था उसका दस परसेंट कम मिला और दो हज़ार उनका डेप्टर से रियलाइज़ हुआ। उसके बाद creditor were paid ten percent less, यानी कि क्रेडिटर जितना था एक्चुअल में उससे दस परसेंट हमने कम पे किया है। रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पाँच सौ रुपये थी, तो इसके लिए हमें रियलाइजेशन ACCOUNT और पार्टनर्स कैपिटल ACCOUNT बनाना होगा। इसके लिए solution होगा। तो रियलाइजेशन ACCOUNT, इसके लिए कॉलम होगा पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। सबसे पहले इधर पे अपन लिखते हैं जितने भी एसेट हैं वो, और यहाँ पे जितने क्रेडिटर हैं वो, यानी कि लाइबिलिटीज़ हैं वो। तो सबसे पहले एसेट में दिया हुआ था नौ हज़ार का मशीन, फिर स्टॉक दिया था दस हज़ार का और डेप्टर दिया था दो हज़ार पाँच सौ का। और इधर पे लाइबिलिटी साइड पे सिर्फ हमको क्रेडिटर दिया हुआ था तीन हज़ार का। इसके अलावा कैपिटल को हम नहीं लिखते हैं और एक्स लोन क्योंकि ये पार्टनर का लोन है तो वो भी नहीं आएगा। इसके बाद कहा गया था कि वसूल हुआ मशीनरी पे बीस परसेंट कम, तो मशीनरी एक्चुअल में है नौ हज़ार का, हमको वसूल हो रहा है तो पहले हमने इसका अमाउंट यहाँ लिख लिया, वसूल होगा तो उसको क्रेडिट साइड पे लिखना होगा। तो बाय कैश करके हम लिखेंगे पहले मशीन का, मशीन नौ हज़ार का था, नौ हज़ार का बीस परसेंट निकालेंगे और उसको नौ हज़ार से माइनस करेंगे तो आ जाएगा सात हज़ार दो सौ। इसके बाद स्टॉक दिया हुआ था दस दस परसेंट कम, तो स्टॉक दस हज़ार का है, दस हज़ार का दस परसेंट आ जाएगा एक हज़ार, दस हज़ार में से एक हज़ार माइनस करेंगे तो आ जाएगा नौ हज़ार रुपये। इसके बाद कहा गया है कि जो डेप्टर है उससे मिला है दो हज़ार, तो डेप्टर का दो हज़ार हम यहाँ लिखेंगे और इसको प्लस करेंगे तो आ जाएगा अठारह हज़ार दो सौ। क्रेडिटर को हमने दस परसेंट कम पे पे किया तो क्रेडिटर हमारा तीन सौ तीन हज़ार है, तीन हज़ार का अगर दस परसेंट निकालेंगे तो तीन सौ आएगा, तीन हज़ार में से तीन सौ माइनस करो तो आ जाएगा दो हज़ार सात सौ। तो क्रेडिटर को हम इस साइड पे पे करते हैं डेबिट साइड पे, इसलिए आएगा यहाँ पे टू कैश और क्रेडिटर में लिखेंगे दो हज़ार सात सौ। उसके बाद रियलाइजेशन एक्सपेंसेस दिया हुआ था पाँच सौ का, तो यहाँ पे एक्सपेंसेस हमने लिखा पाँच सौ का, प्लस करेंगे तो तीन हज़ार दो सौ आ जाएगा, सबको जोड़ेंगे तो आ जाएगा चौबीस हज़ार सात सौ। इस चौबीस हज़ार सात सौ में से अठारह हज़ार दो सौ और तीन हज़ार को माइनस करेंगे तो बैलेंस आ जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ। अब ये क्योंकि इक्वल के पार्टनर थे इसलिए ये कैपिटल एक्स और वाई का बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो तीन हज़ार पाँच सौ को हम डिवाइड कर देंगे दो से तो आ जाएगा सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ पचास। इसके लिए पार्टनर्स कैपिटल ACCOUNT हमें बनाना है। तो पार्टनर्स कैपिटल ACCOUNT के लिए कॉलम होगा particular X Y, particular X Y, यहाँ पे पार्टनर के नाम आते हैं, तो यहाँ पे नाम क्योंकि एक्स वाई दिया था इसलिए हमने वही लिखा। अब सबसे पहले क्वेश्चन में जो कैपिटल दिया हुआ होता है पुराना वाला वो हमको लिखना होता है, तो कैपिटल इधर डी आर में दिया है तो हमको उसको सी आर में बैलेंस बी डी लिखना होता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाय बैलेंस बी डी, एक्स का दिया हुआ था दस हज़ार और वाई का दिया हुआ था सत्रह हज़ार। इसके बाद रियलाइजेशन में अभी हमने लॉस निकाला, तो लॉस क्योंकि क्रेडिट साइड पे आया था तो वो क्रॉस होकर के इधर पे डेबिट साइड पे आएगा। एक्स का आया था सत्रह सौ पचास, वाई का आया था सत्रह सौ पचास, इधर का टोटल दस हज़ार और इधर का सत्रह हज़ार होगा। दस हज़ार में से सत्रह सौ पचास माइनस करेंगे तो आठ हज़ार दो सौ पचास आएगा और वाई का था सत्रह हज़ार, इसमें से सत्रह सौ पचास माइनस करेंगे तो पंद्रह हज़ार दो सौ पचास आएगा। यही हमारा solution होगा।